नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हम बात करने वाले हैं 10 तारीख से लेकर 16 तारीख के मध्य में आने वाले सप्ताह की। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। दीपावली से ठीक पहले ये सप्ताह शुरू होगा, इसके बाद दीपावली वाला सप्ताह आ जाएगा। तो देखते हैं दीपावली से पहले आपका भाग्य, ग्रह सितारे आपका कितना साथ दे रहे हैं, यानी कि आपकी जो तैयारियाँ हैं वो कितनी शुभ रहेंगी, कितने आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे, कितने नहीं मिलेंगे। ये जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग का आने वाला वक्त खूबसूरत बीते, ऐसे हम ईश्वर से मंगल कामना करते हैं। तो आइए शुभारंभ करते हैं और आप लोगों का जन्मदिन, शादी की सालगिरह इस सप्ताह में तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ। तो आने वाले सात दिन कैसे होंगे संपूर्ण तरीके से बताऊंगा, जानकारी हर एक तरीके की दूंगा। बस वीडियो को अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा, एक एक तारीख को जानिएगा और उपाय भी जानिएगा। और साथ ही साथ अगर आप अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, रत्न, रुद्राक्ष या पूजा पाठ या फिर किसी भी प्रकार की कोई साधना या सिद्धि करवाना चाहते हैं, अपने जीवन में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, तो आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करें, हम आपकी पूर्ण सहायता करेंगे। आपके जीवन में अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, संतान से कष्ट है, शिक्षा का कोई दिक्कत है, विदेश जाने में बाधा आ रही है, परिवार में समस्याएं चल रही हैं, वैवाहिक जीवन में तनाव है, किसी ने कोई तंत्र मंत्र कर दिया है या किसी भी प्रकार से आप प्रभावित हैं, आपके ग्रह सितारे आपका साथ नहीं दे रहे, मेहनत रंग नहीं ला रही है, तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम ज्योतिष के माध्यम से आपकी समस्या का समाधान करने की पूर्ण कोशिश करेंगे। तो आइए शुभारंभ करते हैं राशिफल का। उससे पहले जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूँ गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष। इस दीपावली में इन गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष को हम अपने घर लेकर आएंगे। ये और ये ओरिजिनल गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष हैं जो शुद्ध चांदी में मढ़े हुए हैं। साथ में श्रीयंत्र भी आपको दिया जाएगा स्फटिक का। और इस दीपावली में जब हम इनकी पूजा करेंगे तो हमारे घर में माँ लक्ष्मी साक्षात रूप में आएंगी और हमेशा हमेशा के लिए टिकी रहेंगी। धन और सेहत हमारी हमेशा बनी रहेगी, पारिवारिक खुशियां बनी रहेंगी। इनको ऑर्डर करने के लिए एल फिफ्टी वन लिखना होगा, तीन हज़ार छः सौ रुपये इसकी कीमत है। चलिए अब जल्दी से राशिफल की तरफ बढ़ते हैं और ये है आपकी राशि का हाल। मिथुन राशि, सप्ताह के आरंभ में आपके कार्यों में प्रगति के संकेत बन रहे हैं। आपके अधिकारियों से, आप नौकरी करते हैं तो आपके जो सीनियर अधिकारी हैं, कार्यस्थल पर जो आपके साथ लोग काम करते हैं, उनसे आप अच्छी उम्मीद रखिए, वो आपकी मदद करेंगी, हर एक काम में सहायता मिलेगी आपको। इसके अलावा आपको जो भी लोग आपके आसपास इर्द गिर्द हैं, चाहे घर में हैं, चाहे दोस्ती यारी में हैं या पास पड़ोस में हैं, चाहे कार्य क्षेत्र में हैं, उनका साथ आपको अच्छा लगेगा, उनके साथ से आपका काम बनेगा।
वर्तमान ग्रहों की स्थिति में व्यापार नौकरी में आगे बढ़ने के अवसर मिथुन राशि वालों को मिल रहे हैं। आपको वरिष्ठ अधिकारियों का साथ और सहयोग मिलने की वजह से आपकी कोशिशें बहुत जल्दी कामयाबी में बदल जाएंगी। सप्ताह के मध्य भाग में आपकी आय में वृद्धि होगी। इस समय में आपकी इच्छाओं की पूर्ति होगी। भाई बहन का साथ और सहयोग मिलेगा। आपको धन प्राप्ति के मजबूत योग बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। आपकी आय बढ़ रही है, आमदनी के स्रोत बढ़ रहे हैं, मानसिक प्रसन्नता बढ़ रही है, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। हाँ, पैसे सोच समझ कर खर्च करिएगा, अचानक से कोई धन खर्च मत कर दीजिएगा, बिना सोचे समझे पैसे का निवेश मत करिएगा। खर्चे, त्योहारों का टाइम आ रहा है, बहुत सारी जगहों पे खर्चे आपके बढ़ेंगे और कुछ ऐसे काम जो आपको नहीं आते हैं या आप उसके अनुभवी व्यक्ति नहीं हैं, उन कामों में हाथ मत डालिएगा, वरना विफलता हो सकती है। तो कुल मिलाकर सप्ताह के अंतिम भाग में थोड़ा सा अलर्ट रहने की आवश्यकता होगी। 10 अक्टूबर की बात करें तो आज सप्ताह का एक बढ़िया दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा। व्यापारियों को निश्चित रूप से अनेक लाभ होने की संभावनाएं हैं। शेयर मार्केट, सट्टेबाजी में भी शुभ समय है, आत्मनिर्भर होंगे। आपके लिए दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लिए जाएं तो और भी अच्छा है। 11 अक्टूबर की बात करें तो खर्चा भी होगा, आमदनी भी होगी, आपकी आय भी होगी, आपकी ज़रूरतें भी पूरी होंगी, प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे, वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, कार्य क्षेत्र में सभी का साथ बना रहेगा, घर परिवार में सुख शांति रहेगी, बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी रहेगी, बच्चे अपनी पढ़ाई लिखाई के लिए वक्त निकालेंगे, अपना होमवर्क पूरा करेंगे। आप कुछ बड़ा इन्वेस्टमेंट अगर करना चाहते हैं तो सोच समझ कर कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा वक्त रहेगा। 12 अक्टूबर की बात करें तो आज का दिन निवेश करने के लिए विशेष शुभ है। आज अगर पैसा लगाएंगे तो लॉन्ग टर्म में कमाएंगे। मुश्किल घड़ी में आज का किया हुआ निवेश आपको सहायता प्रदान करेगा। आपकी वाणी मधुर रहेगी, लोग आपकी तरफ आकर्षित रहेंगे, लोग आपके घर मेहमान बनकर आ सकते हैं। अचानक से मेहमान आएंगे, उनका स्वागत करिएगा और आशीर्वाद प्राप्त करिएगा। उनका अथक परिश्रम से आप बचिएगा और धीमे धीमे काम करिएगा, जितना जरूरी हो उतना करिएगा, सेहत का ध्यान रखिएगा। 13 अक्टूबर की बात करें तो आपका खर्चा बढ़ सकता है, व्यर्थ के धन खर्च से बचिए वरना परेशानी आपको ही होगी। छोटे भाई बहन आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। जीवन साथी से थोड़ी बहसबाजी हो सकती है, इसलिए स्वयं पर नियंत्रण रखें, सोच समझ कर बात करें। आपके घर में थोड़ा सा टेंशन वाला माहौल हो सकता है, तो आज आप सोच समझ कर काम करिएगा। नौकरी हो, व्यापार हो, तोल मोल कर बोलिएगा। 14 अक्टूबर की बात करें तो थोड़ा सा फिर अब उदासी हो सकती है, थोड़ी टेंशन हो सकती है, थोड़ा सा दिन हल्का जा सकता है, आमदनी में थोड़ी सी कमी आ सकती है, धैर्य धारण करें। लेकिन शाम को 4-5 बजे के बाद एकदम से आप स्पीड पकड़ेंगे और पूरे दिन भर की कसर पूरी कर लेंगे। तो थोड़ा धैर्य रखिएगा, सब कुछ हो जाएगा। पति पत्नी के बीच में प्यार रहेगा, बच्चों का साथ रहेगा, प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे का साथ प्राप्त करेंगे।
पंद्रह अक्टूबर की बात करें तो आज पूर्णता का दिन है, विद्यार्थी एकाग्रचित होकर अध्ययन कार्य में लगे रहेंगे। व्यापारी लोग का आत्मविश्वास काफ़ी ऊपर होगा, खूब मन लगाकर मेहनत करेंगे, आपके अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। आप अविवाहित हैं तो आपके रिश्तेदारों से, पास पड़ोस से कहीं से भी विवाह के प्रस्ताव आपको प्राप्त हो जाएंगे। जीवन साथी से आपके संबंध मधुरतम बने रहेंगे, आप लोग एक दूसरे का पूरा सहयोग करेंगे। सोलह अक्टूबर की बात करें तो आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है, आपको निश्चित रूप से समाज में मान सम्मान प्राप्त होगा। व्यापारियों को निश्चित रूप से अनेक लाभ होने की संभावनाएं हैं। सट्टेबाजी, शेयर मार्केट में अच्छा पैसा लगाएंगे। सेहत का ध्यान रखिएगा, आत्मनिर्भर होंगे। किसी की बातों में आकर किसी पे शक करना, किसी की बात कही सुनी बातों में आकर किसी को गलत समझ लेना आपके लिए हानिकारक सिद्ध हो जाएगा। महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लीजिएगा, झूठे इल्जाम किसी पे मत लगाइएगा, अपनी खुशी के लिए किसी को परेशान मत करिएगा। तो कुल मिलाकर आपके लिए सेवेंटी परसेंट सप्ताह शुभ है, छः नंबर लकी रहेगा। और अब आप हनुमान जी की पूजा करिए, भगवान गणेश की पूजा करिए, आपके सभी काम बनते चले जाएंगे। और इसके साथ साथ जो भी पूजा पाठ करें धर्म स्थान पर जाकर करें तो और भी अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं उन चमत्कारी गणेश लक्ष्मी की जिनकी पूजा अर्चना करके इस दीपावली में आप धनवान तो बनेंगे ही बनेंगे, बल्कि आपके हर जीवन के हर क्षेत्र में रोशनी और प्रकाश भर जाएगा। ये जानते हैं कैसे। अब हम बात करते हैं गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष की। देखिए, ये जो गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष आपके समक्ष हैं, इन गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष की विशेषता क्या है? ये ओरिजिनल रुद्राक्ष से बने हुए हैं, इसमें कोई मिलावट नहीं है, ये शुद्ध चांदी के बने हुए हैं। ये एक पेड़ का फल है, ये पेड़ का फल है यानी ओरिजिनल है। नेपाल से इसको हम लाते हैं, नेपाल में इसकी खेती होती है, आप ऐसा कह लें। और भगवान शिव की आंख का आंसू है ये। ये हम जब रोते हैं तो हमारी आंख में से आंसू निकलते हैं, उसकी जो बूंद है उस बूंद से रुद्राक्ष के पेड़ का जन्म हुआ और उसके फल के रूप में ये रुद्राक्ष आए। तो ये गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष है। तो शिव जी की कृपा से ही ये ब्रह्मांड चलता है। तो गणेश जी का जन्म हुआ और रुद्राक्ष के रूप में महालक्ष्मी का जन्म हुआ रुद्राक्ष के रूप में इस धरती पर। उनकी हम पूजा करेंगे तो ये दीपावली हमारी सफल हो जाएगी। बीच में स्फटिक का श्रीयंत्र है, ये अद्भुत है अपने आप में। जिसके घर में श्रीयंत्र है उसके घर में धन दौलत सुख सुविधाएं हैं। तो चांदी में मढ़े हुए गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष और स्फटिक का श्रीयंत्र अगर आप इस दीपावली में अपने घर लाते हैं तो ईश्वर की वो कृपा आप पर बरसेगी जो बहुत ही अद्भुत होगी और आपके जीवन में चमत्कार होंगे। आप देखेंगे रातों रात आपके कष्ट दूर हो जाएंगे। दीपावली की जो रात होगी वो ऐसी रात होगी जो अनेक खुशियां लेकर आएगी, अनेक दीप जल जाएंगे आपके जीवन में।
इसको प्राप्त करने के लिए आपको एल फिफ्टी वन लिखना है। तीन हज़ार छः सौ रुपये कीमत है। इसके साथ में नज़र बट्टू दिया जाएगा। ये आप अपने घर, गाड़ी, फैक्ट्री में लगा सकते हैं, जिससे आपको कोई बुरी नज़र नहीं लगेगी, आपकी घर, फैक्ट्री सब कुछ सुरक्षित रहेगा। इसके साथ में लाजवर्त का रत्न है जो शनि राहु केतु को कंट्रोल करता है, उनके अशुभ प्रभावों से मुक्ति दिलाता है, काल सर्प दोष और शनि की समस्या उससे मुक्ति दिलाता है। जिन बच्चों का दिमाग कमजोर है, जिनका व्यापार नहीं चल रहा, जिनके परिवार में नज़र लगी हुई है, शत्रु का साया है या तंत्र मंत्र का साया है, उस घर में सुख शांति लेकर आता है ये लाजवर्त का रत्न और आपको वास्तु दोष से भी मुक्ति दिलाता है। साथ में अन्य बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको माँ लक्ष्मी के और करीब लेकर जाएंगी, उनका आशीर्वाद दिलाएंगी। तो इस दीपावली में हम इनकी पूजा करके गणेश लक्ष्मी को मनाएंगे और हमेशा हमेशा के लिए इनको अपने घर में रखेंगे। एक बार ले लेने के बाद इन्हें बदलने की आवश्यकता नहीं है, आप पूरी ज़िंदगी इनकी पूजा कर सकते हैं। एल फिफ्टी वन कोड है, तीन हज़ार छः सौ रुपये कीमत है। जल्दी ऑर्डर करेंगे तो जल्द ही आपके घर पहुंचेंगे और आपका घर खुशियों से भर जाएगा। अभी ऑर्डर करें और दीपावली धनतेरस की शुभकामनाएं। नमस्कार।